साथियों, 2016 में, विजिलन्स एवर्नेस के प्रोग्रेम में, मैंने कहा था कि गरीबी से लड़ रहे हमारे देश में, करप्षन के लिए रत्ती भर्वी स्थान नहीं है. करप्षन का सबसे ज़्यादा प्रभाव, सबसे ज़्यादा नुक्षान, अगर कोई उठाता है, तो वो देश का गरीब ही उठाता है. इमानदार व्यक्ति को परिशानी आती है. आपने देखा है कि दसकों से हमारे यहाँ जो स्थितियां बनी हुई थी, उसमें गरीब को उसके हक्का नहीं मिलता था. पहले की परिश्थितियां कुछ और थी, पर अब आप देख रहे हैं कि डीबीटी के माध्यम से गरीबों की मिलने वाला लाब, सत प्रतिशत गरीबों तक सीधे पहुँच रहा है. उनके बैंक खाते में पहुँच रहा है. अकेले डीबीटी की वज़े से एक लाग सतर हजार करोड रुपिय से ज़्यादा गलत हाथों में जाने से बच रहे हैं. आज ये वर्क के साथ कहा जा सकता है, और हम गर्व के साथ कहा जा सकता है, कि हजारों करोड के गोटानों वाले उस दौर को देश पीछे छोड़ चुका है. आज हमें संतोष हैं कि देश के इंस्टिटूशन्स में आम जन का भरोसा फिर से बढ़ा है, एक पॉजिटिविटी क्रियेट हुई है.